इतनी लंबी लाइन लगी है कि सबसे बड़ा सेलफी पॉइंट है नमस्कार दोस्तो स्वागत है आपका हमारे चैनल यूपी तलका पर आज साल का आखरी दिन है यानि की 31 दिसंबर तो आज हम आए हुए हैं यहां की चटोरी गली में यह चटोरी गली 90 के बगल में ही इस्ति मिल जाएगा आपको यहां के बाद अभी हम चलेंगे लखनों के लूलू मॉल जहां पर आज रात को खुब सारे पटाके दगेंगे तो गाई तब हम आ चुके हैं लखनों के लूलू मॉल यहां पर बहुत देर से आतिस बाजी हो रहे नुएयर कर सेलिब्रेशन हो रहा है बहुत सारे लोग आये हुएं बहुत भीड़ हैं सभी लोग यहां पर नुएयर अपना सेलिब्रेट कर रहे हैं 2023 के आने की खुसी में यहां पर कम से कम आदे घंटे तक आतिस बाजी हुई है मतलब 12 वजे के पहले ही स्टार्ट हो गया था वाह क्या बात है कितना सुन्दन लग रहा है बहुत ही अच्छा लग रहा है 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 घ्लो गाइज गूपर नग अपने रहे हैं अपन द थन नबब चौड़ा है पर आपको गुमेंगे 1094 और रिवर फ्रंट, अम्बेटकर पार्क, जनेश्वरमिस पार्क और हो सकता है, मौल भी चल सकते हैं, तो बने रहिएगा, आज गुरा आपको दिखाने वाले हैं इसी व्लॉग में, कैसी ये 1090 का सबसे बड़ा सिल्फी पॉइंट है, यहाँ पर लोग सिल्फियां लेते हैं, और आपने देखी भी होंगी, बहुत सारी लील वगएरा भी देखी होंगी, तो यह आज का नजा रहा है, यहाँ पर, यह पार्क बना हुआ, आईलव लखनू, जो सिल्फी पॉइंट है, उसके पीछे, यहाँ पर भी आप आ सकते हैं, यहाँ पर को यहाँ से अमिटकर पार का नजारा बहुत ही सुन्दा दिखाई देता है, यह देखिए, अब यहाँ अंदर भी चलेंगे, और दिखाएंगे आपको कि कितनी ज्यादर भीड होगी यहाँ पर, और कितने सारे लोग आये हुए होँगे, यहाँ पर आज दिवर मनाने, तो हम यहाँ आगे हैं, बिटकर पार की पार्किंग में, आप गाड़ियों से अंदाजा लगा सकते हैं कि अंदर कितनी भीड होने वाली है, चलिए दिखाते हैं आपको, आज तो लगरा भाई, टिकट मिला बहुत मुश्किल है, देख रहा है कि इतनी ज्यादा भीड होगी है, चारो तरफ से लोग आई रहें यहाँ पर, यह टिकट कर यहाँ से आप टिकट लेंगे 15 रुपर का एक टिकट मिलेगा, देख रहा है कि इतनी ज्यादा भीड है, आज के दिन इतने ज्यादा लोग आए उन्हें कि क्या पता है, अंदर और ही भीड होगी है, इतनी सारी भी लगी हुई है, इतनी ज्यादा भीड है कि क्या बता है, कैसे इंट्री करेंगे लोग, कैसे जाएंगे अंदर आ चुके हैं और आपको दिखाते हैं सांदार नजारा यह देखें इतनी भीड है कि क्या ही बताएं देख रहा हो, कहां कहां लोग चड़े हुए है, उपर से पूरा नजारा ले रहे हैं उपर से देखते हुए यह हमारे तारे मित्रगड बैठे हुए हैं और यहां पर नील भीड नहीं देखें प्रक्रित कर रहे हैं सब लोग फोटो के जाने में बीजी है अपना कोई किसी के साथ आया तो कहीकर साथ हया है जबाइए ब्राइए अब हम लोग यहां पे निकल रहे हैं और चलेंगे कहां चालेंटेंट इसोड़ पारक आउसिज कह रहेเงं यह नहीं हम नहीं बोलेदा ऐसा कि तो जनेश्वर पार्क चल रहा है अब हम लोग तो अब हम आगें लकनो के जनेश्वर मिस पार्क और गेट नमबर चार पर हैं अभी अब इस पर आज हम हर जगह आपको नजारे ही दिखाएंगे जिर्फ यह यहां से ट्री कर रहा है गेट नंबर चार से यह देखिए यहां से लाइन से पेड़ लगे हुए कितने खुब्चूरत लग रहे हैं और अभी हम आपको ले चलेंगे फाउंटेन के पास बिखाते हैं चलके यहां पर भी बहुत जाता पेड़ देखने को मिल रही है अपको बता दें यह लखनो का सबसे बड़ा पार्क है कि घुनते घुनते थाग जाएंगे यहां पर आने के बाद टिकट भी जादा मैंगा नहीं दस रुपए में आप इंट्री कर सकते हैं यहां पर आने के बाद तो गाइस अब हम आ चुके हैं यहां जील के पास और यह पूरी जील बनी हुई है पूरे इसी पार्क में पूरी इसी तरह बनी हुई है और जहां तक जाएंगे पहले यहां पर ना अगरा भी चलती थी लेकिन अब बंद है इस टाइम पर तो गाइस आज का व्लोग यहां पी तलगा को फालो करना मत भूलिएगा तन्यवाद